तो जी हाँ दोस्तों, आज की अपनी इस वीडियो में हम आपको खूंखार वीरप्पन सरगना के बारे में बताएंगे। हालांकि वो अब नहीं है, लेकिन उनके जीवन से जुड़ी कुछ बातों के बारे में अपनी इस वीडियो में आज हम आपको बताएंगे, तो आप हमारे साथ आखिर तक बने रहिएगा। दोस्तों, 18 अक्टूबर 2004 को देश के सारे चैनल पर एक एनकाउंटर की खबर आई थी, लेकिन उस खबर पर लोगों को भरोसा नहीं हो रहा था। क्या देश के ज़्यादातर लोग इस एनकाउंटर में मारे जाने वाले आदमी की कहानियाँ जानते थे? जी हाँ, बिल्कुल जानते थे और उन्हें उस खबर पर बिल्कुल विश्वास नहीं हो रहा था कि ये एनकाउंटर हो गया है। दोस्तों, ये एनकाउंटर हुआ था वीरप्पन का, जिसने राजनीति, पुलिस और जंगल को इतनी कहानियाँ दी कि उसके ऊपर फिल्में आई। दोस्तों, भारत की पुलिस को इस आदमी ने जितना दौड़ाया था उतना शायद ही किसी ने दौड़ाया हो। तीन राज्यों कर्नाटक, केरल और तमिलनाडु के 6000 स्क्वायर किलोमीटर में फैला था इस रा, इसका राज। इसके राज में घुसने से पहले आदमी को इसकी परमिशन लेनी पड़ती थी। दोस्तों, वीरप्पन का गांव कर्नाटक में आता है। तम, राजकुमार तमिलनाडु में जन्मे थे। कर्नाटक और तमिलनाडु में कावेरी नदी को लेकर झगड़ा है, तो राजकुमार को इसलिए किडनैप किया गया था कि पानी के मुद्दे पर बात की जा सके। एक रिपोर्टर को वीरप्पन के बचपन के दोस्त ने बताया था कि कम उम्र में ही वीरप्पन हाथियों के दांत का तस्कर बन गया था। चंदन की लकड़ी के काम में तो वो बाद में आया था। दोस्तों, अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में बने बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें और आखिर तक मेरे साथ बने रहें। दोस्तों, उन्नीस सौ बासठ में 10 साल की उम्र में ही वीरप्पन ने अपना पहला अपराध किया था, एक तस्कर का कत्ल किया था। उसी वक्त फॉरेस्ट विभाग के तीन अफसरों को भी मारा था। नाम था इसका वीरैया। गांव के लोगों के मुताबिक पहले ये एक बहुत गरीब था, साधारण आदमी। फॉरेस्ट विभाग के लोगों ने ही इसे उकसाया था स्मगलिंग के लिए। फिर जब ये पैसा बनाने लगा तो वो इसको मारने के चक्कर में पड़ गए, फिर ये जंगल में भाग गया। उसके बाद दोस्तों 2000 में हीरो की किडनैपिंग के बाद 50 करोड़ रुपए मांगे थे राजकुमार की रिहाई के लिए, साथ ही बॉर्डर इलाके के लिए वेलफेयर स्कीम। ये रॉबिन हुड बनने का इसका एक अलग स्टाइल था। फिर 2002 में उसने कर्नाटक के एक मिनिस्टर नागप्पा को किडनैप कर लिया और मांग पूरी ना होने पर उसे मार दिया। ये वो हरकत थी जिसने सरकारी तंत्र की वीरप्पन के सामने लाचारी को जाहिर कर दिया।
उसी वक्त एक अफवाह भी उड़ी थी कि एक बार वीरप्पन को पुलिस ने घेर लिया, हेडशॉट लेने की तैयारी चल रही थी, पर वीरप्पन ने अपनी सैटेलाइट फ़ोन का इस्तेमाल करते हुए एक बड़े मंत्री को फ़ोन किया और पुलिस वहाँ से हट गई। मारा गया। तो दोस्तों, वीरप्पन ने एक सौ चौरासी लोगों को मारा था, जिसमें से सत्तानवे लोग पुलिस के थे। हाथियों को मारना तो इसका पेशा और हॉबी कुछ भी मान लीजिए, दोनों ही थी और लोगों से दोस्ती का फ़र्ज़ अदा करने का तरीका था। पाँच करोड़ का इनाम था वीरप्पन के सर पर। ये कहा जाता है कि जब इसकी बच्ची पैदा हुई थी तो ये मान लीजिए कि ये इतना फीलिंगलेस था कि इसने अपनी बच्ची का गला घोट दिया, क्योंकि अगर वो लड़की रोएगी तो हो सकता है कि किसी को पता चल जाए और ये पकड़ा जाए। दस हज़ार टन चांदी की लकड़ी काट के बेच दी इसने, जिनकी कीमत लगभग दो लाख अरब रुपए थी। वीरप्पन को मारने के लिए जो टास्क फोर्स बनाई गई थी उस पर करीब सौ करोड़ रुपए खर्च हुए थे। लेकिन दोस्तों, अपनी जान पर खेलकर उसके गैंग में शामिल होने वाले पुलिस वाले कमाल के थे। बहादुरी की ऐसी मिसाल मिलनी मुश्किल है। जयललिता ने इस ऑपरेशन में शामिल अपने अफसरों को प्रमोशन दिया और सबको तीन तीन लाख रुपए दिए। विजय कुमार ने इस ऑपरेशन कोकून के बारे में किताब भी लिखी है, नाम है वीरप्पन चेजिंग द प्रिकेंट। दस महीने तक चला था ये ऑपरेशन। विजय के आदमी सब्जी वाले, मजदूर, कारीगर बनकर उस गांव में फैल गए थे जहां वीरप्पन घूमता था। बारे में कहते हैं कि वीरप्पन की बीवी ने उससे शादी इसलिए की कि उसे वीरप्पन की मूछें और बदनामी रास आ गई थी। टाइम्स ऑफ इंडिया के मुताबिक वीरप्पन की बीवी मुथुलक्ष्मी ने कहा कि वीरप्पन को फंसाया गया था। हाथी और चंदन से वीरप्पन को कोई फ़ायदा नहीं हुआ था। नेताओं ने इसका खूब इस्तेमाल किया। हमने साउथ छोड़कर नॉर्थ जाने का भी प्लान किया था, पर वीरप्पन ने कहा कि अगर यहाँ से बाहर निकले तो लोग मार देंगे। तो चलिए अब बताते हैं आपको कि वीरप्पन का एनकाउंटर कैसे हुआ था। तो 2003 में जब विजय कुमार एसटीएफ के चीफ बने थे तो उस टाइम पर वीरप्पन अपनी स्किल खो रहा था। विजय कुमार के लिए वीरप्पन नया नाम नहीं था। उन्नीस सौ तिरानवे में भी विजय ने इसको पकड़ने के लिए बहुत मेहनत की। जो इंसान पत्तों के चरमराने से जानवर को पहचान लेता था, वो ये नहीं पहचान पाया कि गैंग में विजय के आदमी घुस गए थे। दोस्तों, जिस दिन वीरप्पन मारा गया था उस दिन वो अपनी आँख का इलाज कराने के लिए निकला था। जंगल से जब बाहर निकला तो पपीरा पट्टी गांव से एक एम्बुलेंस ली, पर वो गाड़ी थी पुलिस की, जिसे विजय का एक आदमी चला रहा था, जो वीरप्पन के लोगों से दोस्ती कर चुका था।
पुलिस के लोग रास्ते में छिपे थे। एक जगह गाड़ी रोककर ड्राइवर भाग निकला। फायरिंग होने लगी। ड्राइवर के जिंदा बच निकलने का कोई अंदाज़ा नहीं था, पर निकल गया। वीरप्पन मारा गया। कहते हैं कि उसे जिंदा पकड़ने की कोशिश ही नहीं की गई क्योंकि वो छूट जाता। पर पुलिस यही कहती है कि हमने वार्निंग दी थी, पर उसने गोली चलानी शुरू कर दी। दोस्तों, आशा करती हूँ कि आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई होगी। आगे भी मेरे साथ बने रहने के लिए और इसी तरह की वीडियोस के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में बने बेल आइकन को प्रेस करना ना।